अजय देवगिन ये नाम किसी के लिए ऐसा नहीं है कि पहली बार सुना होगा। हमें आदत है इनको पदे के सामने मारधार, आक्शन, रोमैंस, कॉमेडी, सब कुछ करते हुए देखने की परफेक्ट हीरो मटेरियल। लेकिन क्या आप जानते हूँ सिफ कैमरा के सामने नहीं ये कैमरा के पीछे से भी हीरो बन सकते हैं, सकते क्या बन गए समझो। सारी शिकायतें दूर करने वाले हैं। ये बन्दा जब टिफ डिरेक्टर की कुरसी पर बैठता है ना, बॉलिवुट को समझ लो कुछ बिल्कुल हट के गिफ्ट करता है, शिवाय, रनवे 34 एकदम बवाल है दौनर मूवीज। भूला का टीजर, honestly, मुझे लग रहा है मास with class का special combination जो बहुत मुश्किल से देखने को मिलता है किसी भी फिल्म में। जो original फिल्म थी ना कहती, वो Tamil इंडस्ट्री के लिए गेम चेंजर साबित हुई थी, मास सिनिमा का style बदल के रख दिया था उसने। और सच बताऊं, अजय देवगन ने सबसे बढ़िया काम यही कि कि वो उस फिल्म को scene by scene remake नहीं कर रहे है, simple copy पे इस बिल्कुल नहीं। इन्होंने खुद का अपना एक style दिया है भुला फिल्म के अंदर, scenes को बदल दिया, कहानी में भी थोड़े बहुत changes जरूर किये होंगे। आज फिर जीने की तमना है, इसका यूस किसी मास फिल्म में इस तरीके से किया जाएगा, मैंने तो बिल्कुल नहीं सोचा था। इन्हों समझ नहीं आ रहा, action scenes प्लस ये dark dialogue delivery एकदम माहौल सा बना दिया टीजर में इन दोनों चीजोंने, कुछ mystery suspense टाइप का भी feel हो रहा है, ये अजीवों गरीब scenes देखकर, कहानी original film से थोड़ी बहुत बदल दिये हैं इनोंने, प्लस VFX वगेरा भी बढ़िया लग रहे हैं यार मुझे तो, अब DC Marvel जैसे expectation मत रखना, वहाँ पैसे भी 1000 करोड लगते हैं। इसको आपकी तरफ से, क्या दस में से 9 रीमेक्स की तरह ये फिल्म भी बरबाद होगी या फिर दृष्यम 2 की success रिपीट करेंगे अजय देव गन, फटाफट बोलो जो भी दिल में आ रहा हो। बागी वीडियो में कुछ पसंद आया हूँ या फिर कुछ शिकायत करनी हो त अपना थोड़ा सा इंतजार करें, मिलूँगी आपसे अडले वीडियो में, टेक केर, बाई बाई